आशिष मिश्रा टेनी के केस में जब तक किसानों को न्याय नहीं मिलता लखीमपुर खीरी में, तब तक हमारा संघर्ष जारी रहेगा।
स्वराज अभियानचे नेते योगेंद्र यादवजी आत्ता माझ्यासोबत आहेत. पाच राज्यांच्या निवडणुका चालू आहेत. शेतकरी आंदोलनानंतर होणारी ही पहिली निवडणूक आहे आणि याच अनुषंगानं काही प्रश्न या निवडणुकीमध्ये आहेत, आपण त्यांच्याशी बातचीत करूयात. सर, किसानों का जो एक भव्य आंदोलन हुआ था उसके बाद पांच राज्यों के पहले चुनाव होने जा रहे हैं, क्या लग रहा है आपको, क्या इसका असर आंदोलन का इस पूरे चुनाव में दिखेगा?
उम्मीद कर सकते हैं। जहां तक पंजाब का सवाल है, वहां तो भाजपा ध्वस्त हो चुकी है, भाजपा का नामो निशान नहीं है। बाकी राज्यों में, विशेष तौर पे उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में, संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से हम एक अभियान चला रहे हैं और अभियान में हमारा बिल्कुल एक साधारण सा संदेश है, इस चुनाव में किसान विरोधी भाजपा को सजा दें। सजा कैसे दें वो तय कर लेंगे, वोट किसे देना है वो तय कर लेंगे। हम कह रहे हैं सजा दें, क्योंकि इस सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी ने किसानों से विश्वासघात किया है।
जो आप, आपसे वादे किए गए थे क्या पूरे हो गए हैं? और गृह राज्य मंत्री के जो बेटे हैं वो अभी फिर से रिहा हो गए हैं, क्या आपको लगता है सरकार की जो मंशा है वो ठीक नहीं है?
वही तो विश्वासघात है किसानों के साथ। 9 दिसंबर को जब सरकार ने हमें एक चिट्ठी दी, जिस आधार पे हमने आंदोलन उठाया, उसमें सरकार ने कहा कि किसानों के विरुद्ध जो केस हैं वापस ले लिए जाएंगे। केंद्र सरकार ने एक भी केस वापस नहीं लिया है। वायदा था किसानों के, शहीद किसानों को कॉम्पेंसेशन का नहीं दिया गया है। वायदा था एमएसपी पे कमेटी का, जो कि नहीं बनी है।
तो आपका अगला कदम क्या होगा?
अगला कदम है इसके विरुद्ध चुनाव में ही नहीं, चुनाव के बाद भी एमएसपी के सवाल पर एक राष्ट्रव्यापी अभियान खड़ा करना हमारा अगला कदम होगा।
सर, जितने सरकार ने वादे किए थे, कौन से वादे पूरे किए हैं अब तक?
अभी तक तो कोई भी वादा पूरा नहीं किया है, इसीलिए हमारा संघर्ष आगे बढ़ेगा। और विशेष तौर पे आशिष मिश्रा टेनी को जो इन्होंने जमानत दिलवाने का काम किया है, वो किसान के जले पर नमक छिड़कने का काम किया है और इसलिए हमारा विरोध जारी रहेगा। सुप्रीम कोर्ट में प्रशांत भूषण जा रहे हैं, संयुक्त किसान मोर्चा उन परिवारों का समर्थन कर रहा है। आशिष मिश्रा टेनी के केस में जब तक किसानों को न्याय नहीं मिलता लखीमपुर खीरी में, तब तक हमारा संघर्ष जारी रहेगा।
सर, एक आखिरी सवाल, पंजाब में जो किसान आंदोलन के कुछ नेता जो है उन्होंने राजकीय पार्टी बनाई, वहां पे चुनाव लड़े, क्या यह डिसीजन सही था या इसको लेकर कुछ मतभेद थे?
डिसीजन बिल्कुल गलत था। संयुक्त किसान मोर्चा ने पहले दिन से कह दिया था कि हम इस डिसीजन के साथ नहीं हैं। हमने पहले दिन से विरोध किया था, आज भी हम इसके विरोध में हैं।
तर हे होते योगेंद्र यादव आणि त्यांनी सांगितलेलं आहे की ज्या पद्धतीचा हा सगळा आंदोलनाचा घाट आहे त्याचे या निवडणुकीमध्ये नक्कीच परिणाम होतील आणि भाजपला शिक्षा द्या अशा पद्धतीचं आव्हान संयुक्त किसान मोर्चानं केलेलं आहे, ते प्रत्यक्षात कसं उतरतंय हे देखील आपल्याला पाहावं लागेल. कॅमेरामॅन अजित चाकूसह प्रशांत कदम, ABP Majha, नवी दिल्ली.
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.